Myself Doctor Mamta Sharma, Associate Professor Political Science, Government College Behror. विद्यार्थियों BA पार्ट सेकंड के first paper selected political system के इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है और अभिनंदन है। विद्यार्थियों, इससे पूर्व के वीडियो में भी हमने फेडरल गवर्नमेंट के बारे में बात की थी, संघीय सरकार की बात की थी और संघीय सरकार के अंतर्गत ही हमने इनके कार्य और शक्तियों की बात की थी और किस तरह से संघीय सरकार के अध्यक्ष या स्विस राज्यमंडल के राष्ट्रपति के अधिकार और कर्तव्य की बात हमने इसके अंतर्गत की थी। इसी की कंटिन्यूटी में हम आगे बात करेंगे कि संघीय सरकार का संघीय संसद से क्या संबंध है। संघीय सरकार को स्विस शासन व्यवस्था की एक विलक्षण संस्था कहा जाता है और इसकी यह विलक्षणता सर्वाधिक रूप से व्यवस्थापिका अर्थात संघीय संसद के साथ उनके संबंधों में देखी जा सकती है। संघीय सरकार और संघीय संसद का यह पारस्परिक संबंध न तो पूर्णतः ब्रिटेन की संस्थात्मक व्यवस्था के अनुरूप है और न ही अमेरिका की अध्यक्षात्मक व्यवस्था के। अतः अमेरिका में शक्ति विभाजन के सिद्धांत को कठोर रूप से अपनाते हुए कार्यपालिका अर्थात राष्ट्रपति और मंत्रिमंडल को अमेरिकी संघ की व्यवस्थापिका अर्थात कांग्रेस से बिल्कुल पृथक रखा गया है और कार्यपालिका के सदस्य कानून निर्माण में भाग नहीं लेते, परंतु स्विट्जरलैंड में संघीय सरकार के सदस्य संघीय संसद की बैठकों में भाग लेते हैं, प्रश्नों का उत्तर देते हैं और वाद विवाद में भी भाग लेते हैं तथा मतदान के अतिरिक्त अन्य सभी अधिकारों का प्रयोग करते हैं। लेकिन जहाँ तक व्यवस्थापिका और कार्यपालिका के पारस्परिक नियंत्रण का प्रश्न है, इस संबंध में संवैधानिक स्थिति एक प्रकार की है और व्यावहारिक स्थिति दूसरे प्रकार की। हम इनकी कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन, सबसे पहले संघीय सरकार के अंतर्गत संवैधानिक स्थिति की अगर हम बात करते हैं तो अनुच्छेद 148 के अनुसार संघीय संसद में ही राज्य मंडल की सर्वोच्च सत्ता निहित होती है और संविधान के अनुसार संघीय सरकार विदेशी मामलों, सशस्त्र बलों, सेनाओं अथवा सार्वजनिक प्रशासन के संबंध में अपनी शक्तियों का प्रयोग या तो संघीय संसद के पूर्व आदेशानुसार करती है अथवा कार्य कर चुकने के बाद इन पर संसदीय संसद का अनुसमर्थन प्राप्त कर लेती है। अतः संघीय संसद संघीय सरकार को संकटकालीन शक्तियों के प्रयोग का अधिकार दे देती है और जब चाहे तब उससे वापस ले सकती है। वह प्रस्तावों तथा आदेशों द्वारा संघीय सरकार के कार्यों पर नियंत्रण रखती है। अतः संघीय सरकार के सदस्यों तथा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन संघीय संसद करती है और संघीय संसद के विघटन की स्थिति में संघीय सरकार का भी विघटन हो जाता है और संघीय सरकार अपने कार्यों का वार्षिक विवरण संघीय संसद के सम्मुख प्रस्तुत करती है।
कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन के बाद अगर हम इनकी एक्चुअल पोजीशन की बात करें तो स्विट्ज़रलैंड में भी इस संबंध में सिद्धांत और व्यवहार में बहुत अधिक अंतर है। वर्तमान समय में विश्व के लगभग सभी राज्यों में व्यवस्थापिका से कार्यपालिका अधिक शक्तिशाली हो गई है और स्विट्ज़रलैंड भी इसका कोई अपवाद नहीं है। सिद्धांत है, संघीय सरकार संघीय संसद की अभिकर्ता मात्र है, लेकिन व्यवहार में संघीय सरकार की शक्तियों में पर्याप्त वृद्धि हुई है और संघीय संसद से नियंत्रित होने के बजाय यह संघीय संसद पर नियंत्रण रखने लगी है। इस तरह से हम देखेंगे कि इनके कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन और एक्चुअल पोजीशन में बहुत अधिक अंतर है। इस संबंध में ब्राइस ने लिखा है कि वैधानिक दृष्टि से व्यवस्थापिका की सेविका होते हुए भी व्यवहार में संघीय सरकार ब्रिटेन की मंत्रिपरिषद के समान और फ्रांस के कुछ मंत्रिपरिषदों से अधिक अधिकारों का प्रयोग करती है। यह पथ प्रदर्शक भी है और साधन भी है। तत्पश्चात हम देखेंगे संघीय सरकार की विशेषताएँ। स्विस सरकार, स्विस संघीय सरकार अपने ढंग की है, एक अलग तरह की सरकार है। अतः इस संबंध में स्ट्रॉन्ग ने कहा है कि स्विट्जरलैंड की संघीय सरकार विश्व की अन्य सभी कार्यपालिकाओं से अधिक ध्यान देने योग्य है। अतः इसके अंतर्गत इनकी कुछ विशेषताओं को हम निम्न प्रकार से समझ सकते हैं। नंबर वन, प्लूरल एग्जीक्यूटिव, जिसे हम बहुल कार्यपालिका कहते हैं। सामान्यतः ऐसा समझा जाता है कि व्यवस्थापिका का संगठन बहुलता के आधार पर, लेकिन कार्यपालिका संगठन की दृष्टि से एकल होनी चाहिए। इसका तात्पर्य यह है कि कार्यपालिका का नेतृत्व एक व्यक्ति के द्वारा ही किया जाना चाहिए। वर्तमान समय के अधिकांश राज्यों में ऐसी ही व्यवस्था है। अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रपति के नेतृत्व में और संस्थात्मक शासन व्यवस्था के अंतर्गत प्रधानमंत्री के नेतृत्व में कार्यपालिका के द्वारा प्रशासन संबंधी कार्य किया जाता है, लेकिन स्विट्जरलैंड में एकल कार्यपालिका के स्थान पर बहुल कार्यपालिका को अपनाया गया है। सेकेंडली, संस्थात्मक व अध्यक्षात्मक प्रणालियों का समन्वय। इसके अंतर्गत हम देखेंगे कि राज्य और शासन संबंधी ज्ञान के अंतर्गत कार्यपालिका में दो प्रकारों का अध्ययन किया जाता है। प्रथम संस्थात्मक कार्यपालिका, जिसका आदर्श उदाहरण ब्रिटेन है, और द्वितीय अध्यक्षात्मक कार्यपालिका, जिसका आदर्श उदाहरण संयुक्त राज्य अमेरिका है। लेकिन स्विस शासन व्यवस्था अपने आप में एक वर्ग है। यह संस्थात्मक और अध्यक्षात्मक दोनों ही प्रकार की कार्यपालिकाओं से मूलभूत रूप से भिन्न है, परंतु इनमें दोनों ही शासन व्यवस्थाओं के लक्षणों का मिश्रण है।
इसी के अंतर्गत हम देखेंगे संस्थात्मक कार्यपालिका की ब्रिटिश कार्यपालिका से तुलना। सबसे पहले अगर इनकी तुलना की बात करें तो ब्रिटिश संसद के समान स्विस संघीय सरकार के अध्यक्ष को भी कोई अधिकार प्राप्त नहीं है, वह भी कार्यपालिका का औपचारिक प्रधान ही होता है। सेकेंडली, इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि संघीय सरकार भी संस्थात्मक व्यवस्था के मंत्रिमंडल की भांति ही पार्लियामेंट की एक समिति मात्र है। थर्डली, हम इसके अंतर्गत देखते हैं कि इंग्लैंड की मंत्रिपरिषद की भांति संघीय सरकार संघीय संसद का पथ प्रदर्शन करती है, लेकिन इन समानताओं के होने के बावजूद भी इन दोनों में अंतर है, जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि फर्स्टली तो संसदीय व्यवस्था में मंत्री व्यवस्थापिका के होते हैं और यदि वे मंत्री पद पर नियुक्त किए जाने के समय व्यवस्थापिका के सदस्य नहीं होते तो छः माह के भीतर उन्हें व्यवस्थापिका का सदस्य बनना होता है। लेकिन स्विट्जरलैंड में एक ही व्यक्ति संघीय संसद और संघीय सरकार दोनों का सदस्य नहीं हो सकता। संघीय संसद के जो सदस्य संघीय सरकार के लिए चुने जाते हैं उन्हें संघीय संसद से त्यागपत्र देना होता है। सेकेंडली, इनके अंतर की अगर हम बात करें तो संसदीय कार्यपालिका अर्थात मंत्रिमंडल सामान्यतः एक दलीय होता है और इंग्लैंड में राष्ट्रीय संकट के अवसरों पर मिले जुले मंत्रिमंडलों को पसंद नहीं किया जाता और मंत्रिमंडल में बहुमत दल के सदस्य ही होते हैं। किंतु स्विस संघीय सरकार में किसी एक राजनीतिक दल के सदस्य नहीं, बल्कि स्विस राजनीति के महत्व रखने वाले सभी राजनीतिक दलों के सदस्य इसके अंतर्गत होते हैं। अतः संघीय सरकार के उपयुक्त विशेष बातों के कारण इसे संसदीय व्यवस्था या ब्रिटिश मंत्रिमंडल के अनुरूप नहीं माना जाता। सेकेंडली, हम अध्यक्षात्मक कार्यपालिका को संयुक्त राज्य अमेरिका की कार्यपालिका से अगर तुलना करते हैं तो स्विस संघीय सरकार अध्यक्षात्मक कार्यपालिका से कुछ बातों में समान है और कुछ बातों में असमान है। अमेरिका की अध्यक्षात्मक कार्यपालिका के समान स्विस संघीय सरकार में स्थायित्व होता है। इसका निर्वाचन चार वर्ष की अवधि के लिए होता है और संघीय संसद इसे इस अवधि के पूर्व पद से नहीं हटा सकती। अमेरिका के समान ही स्विट्जरलैंड में भी कार्यपालिका अर्थात संघीय सरकार के द्वारा संघीय संसद का भंग नहीं किया जा सकता। एक अन्य समानता इसके अंतर्गत ये है, जिस प्रकार अमेरिकी राष्ट्रपति और उनके मंत्रिमंडल के सदस्य कांग्रेस के सदस्य नहीं हो सकते, उसी प्रकार स्विट्जरलैंड में भी संघीय सरकार के सदस्य संघीय संसद के सदस्य नहीं हो सकते। इन समानताओं की तुलना में इनमें असमानताएँ अधिक देखने को मिलती है, जिसके अंतर्गत हम देखते हैं।
फर्स्टली कि अमेरिकी संवैधानिक व्यवस्था शक्ति विभाजन के सिद्धांत पर आधारित है और अमेरिकी कार्यपालिका व्यवस्थापिका से स्वतंत्र रूप में शासन कार्य का संचालन करती है। राष्ट्रपति पर कांग्रेस यदि कुछ नियंत्रण करती है तो वह परोक्ष और निषेधात्मक ही है, लेकिन स्विस संघीय सरकार व्यवस्थापिका से घनिष्ठ संबंध रखते हुए शासन कार्य का संचालन करती है। सेकेंडली, स्विट्जरलैंड में संघीय सरकार के सदस्यों का चुनाव संघीय संसद के द्वारा किया जाता है, किंतु अमेरिका में राष्ट्रपति जनता द्वारा निर्वाचित निर्वाचक मंडल द्वारा चुना जाता है और मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा सीनेट की सहमति से की जाती है। थर्डली, हम इनके फीचर्स की बात करें तो combination of responsibility and stability, उत्तरदायित्व व स्थायित्व का योग। संसदीय शासन का सबसे प्रमुख गुण उत्तरदायित्व है, अर्थात वास्तविक शासन व्यवस्था का संचालन करने वाले व्यक्ति जनप्रतिनिधियों के प्रति उत्तरदायी होते हैं और उत्तरदायित्व की इस व्यवस्था के कारण शासन कार्य जनप्रतिनिधियों की इच्छा अनुसार संपन्न होता है और सरकार निरंकुश नहीं हो पाती। अतः अध्यक्षात्मक शासन का सर्वप्रमुख गुण स्थायित्व है, अर्थात कार्यपालिका का एक निश्चित कार्यकाल होता है जिससे उसके द्वारा निश्चितता और कुशलता के साथ शासन कार्य किया जाता है। फोर्थली, हम इनके नॉन पार्टीशिप की अगर बात करें, जिसे हम निर्दलीयता कहते हैं, तो स्विस संघीय सरकार की एक महत्वपूर्ण विशेषता उसका निर्दलीय स्वरूप है। संघीय सरकार में किसी एक राजनीतिक दल के सदस्य नहीं होते, बल्कि उनमें उन सभी राजनीतिक दलों के सदस्य होते हैं जिन्हें संघीय संसद में प्रतिनिधित्व प्राप्त हो। अतः संघीय सरकार इस दृष्टि से भी निर्दलीय है कि सरकार के सदस्य अपने राजनीतिक दलों की सीमाओं से बंधकर नहीं रहते, बल्कि स्वयं अपने विवेक के अनुसार स्वतंत्रता पूर्वक विचार करते हुए कार्यों को करते हैं। फिफ्थली, इनकी फीचर्स में हम देखते हैं काउंसिल ऑफ एक्सपर्ट्स, जिसे हम विशेषज्ञों की परिषद कहते हैं। ब्रिटेन और भारत की संसदीय व्यवस्था और कुछ समय सीमा तक अमेरिका की अध्यक्षात्मक व्यवस्था के अंतर्गत भी मंत्रीगण अपने विभागों के विशेषज्ञ नहीं होते। उन्हें अपना यह पद लोकप्रियता, सामान्य प्रशासनिक योग्यता, राजनीतिक दल में अपने स्थान और कार्यपालिका प्रधान की व्यक्तिगत प्रकार कृपा के रूप में प्राप्त होते हैं। लेकिन स्विट्जरलैंड में परिषद सदस्यों के पुनर्निर्वाचन पर कोई प्रतिबंध नहीं है और मोटा, काफ और बेल्टी जैसे सदस्यों के द्वारा क्रम से थर्टी, ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी फाइव वर्ष तक अपने सदस्य के रूप में कार्य किया जा चुका है। इस तरह से हम देखते हैं कि अमेरिका, स्विट्जरलैंड, भारत के अंतर्गत जो भी सरकारें हैं उनका अलग-अलग रूप में विवरण हमें देखने को मिलता है। लास्टली हम इसके अंतर्गत देखेंगे कि federal chancellery and Swiss chancellor, कि संघीय चांसलरी और स्विस चांसलर जो हैं उनके बारे में क्या कहा गया है? इसके अंतर्गत हम देखेंगे कि अनुच्छेद 179 में कहा गया है कि संघीय चांसलरी और संघीय सरकार का सामान्य कर्मचारी वर्ग है, इनका निर्देशन संघीय चांसलर द्वारा किया जाएगा। अतः संघीय चांसलर संघीय सरकार और संघीय संसद का एक सचिवालय है, जिसकी प्रस्तावना 1931 में की गई थी और इसके विशेष कर्तव्यों में संघीय संसद और सरकार द्वारा कानूनों का प्रशासन, प्रशासकीय प्रलेखों का अनुवाद और अपने अधिकार में रखना और संघीय चुनाव, लोक निर्णय और आरंभ की व्यवस्था करना है। अतः संघीय चांसलरी का प्रधान संघीय चांसलर होता है, जिसे सभा द्वारा संघीय परिषद के सदस्यों के साथ ही चार वर्ष की अवधि के लिए चुना जाता है। व्यवहार में उसका पुनर्निर्वाचन होता रहता है और वह अपने पद निवृत्ति की आयु तक अपने पद पर बना रहता है। अतः संघीय चांसलर, संघीय संसद तथा संघीय सरकार दोनों के सचिव के रूप में कार्य करता है और वह संघीय संसद के कार्यों का पूरा रिकॉर्ड करता है, उनकी बैठकों में भाग लेता है और सरकार के कार्यों की रिपोर्ट करता है। वस्तुतः समस्त नागरिक सेवाओं का प्रधान होता है। इस तरह से हमने देखा कि संघीय सरकार किस तरह से अपने कार्यों को करती है, क्या क्या इसके फीचर्स और किस तरह से ये ब्रिटेन के कार्यपालिका और संयुक्त राज्य अमेरिका की कार्यपालिका से ये डिफ़र करती है। इस तरह से हमने आज के इस पूरे वीडियो के अंतर्गत हमने संघीय सरकार को समझा है और उनके दूसरे देशों से तुलना को देखा है। आज के वीडियो में हम इतना ही देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।